वर्ड हमारा क्या है? क्विंट। क्विंट का मतलब होता है विचित्र होना। इसका सिनोनिम जो है विम्सिकल होता है, क्वीर होता है, सिंगुलर होता है, पेकुलियर होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? क्विम्प। क्विम्प का मतलब होता है ताना देना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो गै, गैग होता है, रिपार्टी होता है और हमारा जो है रिटोर्ट होता है। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? क्वारंटाइंड। क्वारंटाइंड का मतलब होता है पृथक करना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो रेस्ट्रेंड होता है, सेपरेटेड होता है, आइसोलेटेड होता है। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? क्वाइस्ट। क्वाइस्ट का मतलब होता है खोज करना, क्रूसेड होता है और हमारा जो है परस्यूट होता है, सर्च होता है। ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा क्या है? रेट्रेट। रिट्रेट का मतलब होता है बार बार दोहराना, यानी कि इटरेट कहेंगे हम लोग, रेस्टेट कहेंगे, रिपीट कहेंगे। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? रिफाइंड। रिफाइंड का मतलब होता है परिशोधित करना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो हमारा जो है सोफिस्टिकेटेड हो जाएगा, एलिगेंट होगा, कल्चर्ड होगा। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? रेडिएंट। रेडिएंट का मतलब होता है दीप्तिमान होना, उज्जवल होना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो ग्लिटरिंग होगा और हमारा ब्रिलियंट हो जाएगा, ब्राइट हो जाएगा। वर्ड हमारा क्या है? रिबिलियन। रिबिलियन का मतलब होता है विद्रोह। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो फाइट हो जाएगा, म्यूटिनी हो जाएगा, रिवॉल्ट होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? रिजिड। रिजिड का मतलब होता है कठोर होना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो स्ट्रिक्ट होगा, अनयील्डिंग होता है, स्टिफ होता है। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? रैश। रैश का मतलब होता है जल्दीबाजी करना। इसका सिनोनिम जो है फुल हार्डी होता है, इम्पल्सिव होता है और हमारा इम्पिटुअस होता है। वर्ड हमारा क्या है? रिनाउंड। रिनाउंड का मतलब होता है प्रसिद्ध होना। सिनोनिम जो है डिस्टिंग्विश्ड होता है, फर्म्ड होता है, रिप्यूटेड होता है। ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा क्या है? रैश। रैश का मतलब होता है जल्दबाजी करना, इम्पल्सिव होगा, इम्पिटुअस होता है, फुल हार्डी होता है। ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? रूरल। रूरल का मतलब होता है ग्रामीण होना, सिंपल होना, बुकोलिक होना, रस्टिक होना। ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड देखिए क्या है? रेडिकुलस। रेडिकुलस का मतलब होता है हास्यप्रद होना, यानी कि क्या है, कैसा होना, लुडिक्रस होना, एब्जर्ड होना, कॉमिकल होना। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे।
अगला वर्ड देखिए क्या है, रिज्यूस। रिज्यूस का मतलब होता है खुश हो जाना, सेलिब्रेट करना, एक्सल्ट होना, डिलाइट होना, ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। वर्ड हमारा है रिमोर्स। रिमोर्स का मतलब होता है पश्चाताप करना, दुखी होना, उसको हम लोग रिमोर्स कहते हैं। इसका सिनोनिम जो है ग्रीफ होता है और हम लोग जो है रिपेंटेंस कहते हैं, रिग्रेट कहते हैं। ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड क्या है, रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस का मतलब होता है प्रतिरोध होना, हिंड्रेंस पैदा करना, बाधा पैदा करना, ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो स्ट्रगल होता है, अपोजिशन होता है, हिंड्रेंस होता है, ऑब्स्ट्रक्ट होता है, हम लोग कहते हैं, ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा है रेडिकल। रेडिकल का मतलब होता है उग्र होना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो रेबेलियस होता है, थॉट होता है, इंटाइस होता है। वर्ड क्या है, रिफ्यूट। रिफ्यूट का मतलब होता है खंडन करना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो कंट्राडिक्ट हो जाएगा, डिसप्रूव होता है, डेनी होता है, ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है, र्यून। र्यून का मतलब होता है बर्बाद करना। इसका सिनोनिम जो है डिवेस्टेशन होता है और हमारा डिस्ट्रक्शन होता है, व्रिकेज होता है, ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा क्या है, सब्सटैंशिएट। सब्सटैंशिएट का मतलब होता है सिद्ध करना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो ऑथेंटिकेट होता है और हमारा कंफर्म होता है, वेरीफाई होता है, ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है, स्क्रूटिनाइज। स्क्रूटिनाइज का मतलब होता है ताकत। हम लोग इसके सिनोनिम्स की बात करें तो इंस्पेक्ट होगा, एग्जामिन होगा, इंस्पेक्ट होगा, ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है, स्टैटुएट। स्टैटुएट, स्टैटूट मतलब होता है कानून। इसका सिनोनिम जो है ऑर्डिनेंस होगा, लॉ होगा, एक्ट होगा। वर्ड क्या है, सॉर्डिड। सॉर्डिड का मतलब होता है घिनौना। इसका सिनोनिम जो है अगली होता है, नेस्टी होता है, डर्टी होता है। वर्ड हमारा क्या है, स्प्यूरियस। स्प्यूरियस का मतलब होता है जाली। इसका सिनोनिम जो है आर्टिफिशियल होगा, फेक होगा, फॉल्स होगा, ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड क्या है, सेक्रेड। सेक्रेड का मतलब होता है धार्मिक होना। सिनोनिम जो है गलत हो जाएगा और हमारा सेटिस्फाई होगा, इंडुल्ग होगा, ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है, स्टिपुलेशन। स्टिपुलेशन का मतलब होता है शर्त करना। इसका सिनोनिम जो है क्लॉज हो जाएगा, कंडीशन होता है और हमारा क्या होता है, रिक्विसाइट होता है, ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। वर्ड हमारा क्या है, श्रूड। श्रूड का मतलब होता है चालाक होना। इसका सिनोनिम जो है एस्ट्यूट होता है, कैलकुलेटिव होता है, एस्ट्यूट होता है।
वर्ड क्या है? स्टैटिक। स्टैटिक का मतलब होता है स्थिर होना। इसके सिनोनिम्स की बात करें तो स्टेबल होता है, स्टिल होता है, फिक्स्ड होता है, ये सब इसके सिनोनिम्स बनते हैं। अगला वर्ड हमारा क्या है? स्प्राई। स्प्राई का मतलब होता है फुर्तीला, जो कैसा हो, क्विक हो, एजाइल हो, ब्रिस्क हो, ये सब सिनोनिम्स बनते हैं।